सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ICICI prudential life share के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं और साथ ही साथ इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट के क्या एस्टिमेट्स हैं वो भी बताऊँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टॉक के लिए टारगेट्स देख लेते हैं। अभी अगर आप देखोगे तो स्टॉक ट्रेड कर रहा है यहाँ पे सेवन फोर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड और यहाँ पे स्टॉक के लिए जो रेजिस्टेंस है, नियरेस्ट रेजिस्टेंस आप देखोगे तो वो हमारा होने वाला है अराउंड सेवन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के अराउंड। तो अब ये रेजिस्टेंस प्राइस यहाँ पे होने वाला है, तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब यह है कि अब यहाँ पे स्टॉक को क्लोजिंग देनी पड़ेगी सेवन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के ऊपर अगर आप इसमें अप मूव के लिए वेट कर रहे हो तो। तो यहाँ पे अगर आज के दिन सेवन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के ऊपर अगर क्लोजिंग मिल जाती है हमें, ठीक है, क्लोजिंग मिल जाती है, तो फिर हमें यहाँ पे आने वाले डेज़ में एट हंड्रेड रुपीज़ तक का टारगेट आराम से मिलता हुआ दिख सकता है। और अगर एट हंड्रेड रुपीज़ ब्रेक होता है फिर काफ़ी ज़बरदस्त रैली बनेगी स्टॉक के अंदर। तो ये इसके अंदर लेवल्स निकल के आ रहे हैं अप साइड के लिए। और डाउन साइड में अगर आप देख रहे हो कि डाउन साइड में सपोर्ट कहाँ पे है स्टॉक के पास, तो नियरेस्ट आपको जो सपोर्ट देखने को मिल जाएगा वो हमारा होने वाला है यहाँ पे सेवन थर्टी रुपीज़ के अराउंड, ठीक है। सेवन थर्टी रुपीज़ का एक सपोर्ट होने वाला है और नीचे और भी सपोर्ट हैं आपके पास काफ़ी अच्छे। और नीचे अगर आप देखोगे तो नीचे आपके पास यहाँ पे एक सेवन हंड्रेड एट रुपीज़ के अराउंड सपोर्ट है और फिर एक सपोर्ट आपके पास सिक्स एट्टी एट रुपीज़ के अराउंड है। तो ये सपोर्ट आपके पास होने वाले हैं नीचे। तो नीचे डाउन साइड का ज़्यादा यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि स्टॉक यहाँ पे ट्रेंडिंग चल रहा है। तो यहाँ पे अपसाइड की पॉसिबिलिटी बनती है, बट उसके लिए सेवन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के ऊपर आज इसको क्लोजिंग देनी होगी। तो ये लेवल्स अभी फिलहाल के लिए निकल के आ रहे हैं। मैंने आपको अपसाइड डाउन साइड दोनों का बता दिया है यहाँ पे। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो इसके क्वार्टर टू के आज रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं उसको लेके यहाँ पे मार्केट की तरफ से क्या एस्टिमेट्स निकल के आ रहे हैं। तो सबसे पहले रेवेन्यू को लेके यहाँ पे जो इसके एस्टिमेट निकल के आ रहा है रेवेन्यू का होने वाला है हमारा इलेवन हंड्रेड सेवेंटी करोड़ का। यहाँ पे इसका रेवेन्यू एस्टिमेट करा है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के अंदर। उसी के साथ साथ यहाँ पे नेट प्रॉफिट का एस्टिमेट बताऊं मैं आपको, तो जो नेट प्रॉफिट का एस्टिमेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पे टू सिक्सटी नाइन करोड़ का। और अर्निंग पर शेयर का जो एस्टिमेट है वो है यहाँ पे थ्री रुपीज़ का। ये यहाँ पे फिगर्स एस्टिमेट की जा रही है इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेके। अब देखना यह है कि जब आज रिजल्ट्स आते हैं तो क्या ये एस्टिमेट्स बीट होते हुए देखने को मिलते हैं या फिर नहीं। तो उसके लिए बने रहना चैनल पे, जैसे रिजल्ट्स आएंगे मैं आप लोगों के साथ रिजल्ट शेयर कर दूंगा। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।